हेलो एवरीवन, तो गाइस मैं हूं Manju और Manju ki Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही सस्ते में बनने वाली चॉकलेट कुल्फ़ी की रेसिपी लेकर आई हूं। आप देख सकते हैं कितनी शानदार हमारी कुल्फ़ी बनकर तैयार हुई है। मात्र दस रुपये में आप ढेर सारी चॉकलेट कुल्फ़ी बनाकर तैयार कर सकते हैं, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो ज़्यादा बात ना करते हुए फटाफट से इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं इसके लिए मैंने यहाँ चॉकलेट बिस्किट लिए हैं। हैप्पी हैप्पी मैंने यहाँ बिस्किट का यूज़ किया है। आप चाहे तो अपनी पसंद से कोई भी चॉक और चॉकलेट बिस्किट ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं एक पैकेट मैंने यहाँ बिस्किट का लिया है। इसमें अगर काउंट से करेंगे तो इक्कीस बिस्किट है इसके अंदर चॉकलेट। आप चाहें तो इसकी जगह हाइड एंड सीक, बर्बन, कोई भी चॉकलेट क्रीम वाले बिस्किट यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इनको हम छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे ताकि हमें ग्राइंड करने में आसानी हो। बिल्कुल अच्छे से आप इसको तोड़ लें तो बहुत ही अच्छे से और बिल्कुल बारीकी ग्राइंड हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं सभी बिस्किट के टुकड़े मैंने कर लिए हैं। अब इन्हें ग्राइंडिंग जार में हम डाल देंगे। आप देख सकते हैं सारे बिस्किट मैंने ग्राइंडिंग जार में डाल दिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे फोर टेबल स्पून चीनी। तो चीनी हमें थोड़ी ज़्यादा यूज़ करनी है क्योंकि ठंडा होने के बाद थोड़ा कम मीठा लगता है, इसलिए आप चार टेबल स्पून इसमें चीनी यूज़ कर सकते हैं। दो बड़ा चम्मच मैंने इसमें मिल्क पाउडर डाला है, ऑप्शनल है लेकिन अगर डालेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आप चाहें तो मिल्क पाउडर की जगह दो बड़ा चम्मच आप फ्रेश दूध की मलाई यूज़ कर सकते हैं, उससे भी आपका काम हो जाएगा। अब इसमें मैं आधा छोटी चम्मच डाल रही हूँ कॉफ़ी पाउडर। अगर आप कॉफ़ी पाउडर इसमें ऐड करेंगे तो बिल्कुल भी बिस्किट का टेस्ट नहीं आएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दूध। तो पहले से गर्म करके ठंडा किया हुआ ये दूध है, बिल्कुल ठंडा आपको दूध लेना है। तो आधा कप से थोड़ा सा कम मैंने यह दूध यूज़ किया है, आप देख सकते हैं। अब सब चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से ग्राइंड हो चुकी है, कोई भी बड़ा टुकड़ा इसमें नहीं है, कोई भी लम्स आपको नहीं रखने हैं इसमें। बिल्कुल अच्छे से इसको स्मूथ पेस्ट बनाना है। आप देख सकते हैं कितना चॉकलेटी हमारा मिक्स तैयार हुआ है। अभी ये बहुत ज़्यादा थिक है तो इसमें हम एक कप दूध और डालेंगे। तो आप देख सकते हैं एक कप दूध मैंने इसमें और डाल दिया है और इसको हमें बिल्कुल अच्छे से और पीस लेना है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आइसक्रीम बनाने से क्या होता है ना तो आपके ज़्यादा बर्तन गंदे होंगे और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सस्ते में बनकर तैयार होगी। तो आप देख सकते हैं मैंने सभी चीज़ें अच्छे से स्मूथ पीस ली है और बहुत ही टेस्टी चॉकलेटी मिक्स हमारा तैयार हो चुका है। बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। अब इसे जमने के लिए हम मोल्ड में डालेंगे। तो पहले मैं एक ग्लास ले लेती हूँ, इसमें मैं चॉकलेट मिक्स को डालूंगी ताकि हमें मोल्ड में भरने में आसानी हो। तो यहाँ मैंने कुल्फ़ी मोल्ड लिए हैं। अगर आपके पास कुल्फ़ी मोल्ड नहीं है तो आप स्टील के छोटे गिलास यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके के आप पेपर कप यूज़ कर सकते हैं। जो भी आपके पास घर में अवेलेबल हो वो उसमें आप इसको जमा सकते हैं, कांच के गिलास में, जिसमें भी आप जमाना चाहें। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरीके से हम कुल्फ़ी मोल्ड में सारे कुल्फ़ी मिक्स को भर लेंगे। तो आप देख सकते हैं सारे मोल्ड मैंने भर लिए हैं। इतने मिक्स से सात कुल्फ़ी आपकी बनकर तैयार हो जाएगी। अब हम इसे एल्यूमिनियम फॉइल से कवर कर लेंगे। इस तरीके से आप चाहें तो कोई भी पॉलीथीन से इसे कवर कर सकते हैं या फिर बटर पेपर से आप इसको कवर कर सकते हैं। अब इस पर रबर बैंड मैं लगा रही हूँ। इससे क्या होगा, बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल इसमें नहीं आएंगे और बिल्कुल परफेक्ट कुल्फ़ी आपकी बनकर तैयार होगी। आप देख सकते हैं सभी में मैंने लगा लिए हैं। अब इसमें हम इस तरीके से स्टिक लगाएंगे, आइसक्रीम स्टिक आप देख सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप सिंपल इसके ढक्कन लगा लें और फिर आप इसको जमा सकते हैं और फिर आप इसे चम्मच से निकाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं लगभग सात से आठ घंटा मैंने इसको जमाया है और आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट हमारी कुल्फ़ी जमी है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितनी शानदार कुल्फ़ी जमी है। अब इसे इस तरीके से हाथों के बीच में रब करेंगे और आप देखेंगे कि बहुत ही आसानी से ये निकल जाएगी। आप चाहें तो इसे कुछ सेकंड के लिए पानी में डिप करके भी निकाल सकते हैं। आप देख सकते हैं कितनी शानदार और कितनी चॉकलेटी और कितनी क्रीमी हमारी कुल्फ़ी बनकर तैयार हुई है। फ्रेंड्स, एक बार आप ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी और चॉकलेटी कुल्फ़ी हमारी बनकर तैयार हुई है। आप देख सकते हैं अभी मैंने चार ही मोल्ड को फ्रिज से बाहर निकाला है, बाकी मैंने फ्रिज में ही रखे हैं। तो आप जितने खाने हो उतने आप इस मोल्ड को बाहर निकालें और आप इंजॉय करें। तो I hope recipe आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा।
आपने।
अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब।